मैंने आप लोगों को SSC stenographer grade C and grade D की परीक्षा की तैयारी करवाई थी। जो कुछ मैंने आप लोगों को पढ़ाया था पेपर में बिल्कुल वही पूछा गया था। अगर आप एसएससी की किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आप लोग। अगर आप SSC Stenographer 2024 परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी करें जीके सेक्शन की। तो जीके सेक्शन से आपका एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, ये मैं गारंटी ले रहा हूं। ईमानदारी के साथ जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उन वीडियो को देखते चलिए आप लोग। तो देखिए आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो भी हाल ही में आपका एग्जाम हुआ है SSC स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी का 12/10/2023 को 9 बजे से 11 बजे के बीच में, subject stenographer grade C and D examination 2023। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो पहला क्वेश्चन देखेगा, पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि if God was a waker पुस्तक जो है वो किसने लिखी है? तो देखिए if God was a waker पुस्तक जो है ना रवि सुब्रमण्यम के द्वारा लिखी गई है। तो रवि सुब्रमण्यम आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंहली श्रीलंकाई वृत्तांत है जो मौर्य साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत है? सही जवाब हो जाएगा महावंश, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से सरकार ने अनुच्छेद डैश में वर्णित संवैधानिक दायित्व को पूरा किया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से सरकार ने अनुच्छेद 40 में वर्णित संवैधानिक दायित्व को पूरा किया। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन, गरीबी हटाओ और आत्मनिर्भरता की प्रमुख योजना उद्देश्यों के रूप में घोषित किया गया था? पांचवी पंचवर्षीय योजना में। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर आप एसएससी स्टेनोग्राफर में जीके सेक्शन की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के माध्यम से आप लोग जीके की तैयारी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा, भारत में कृषि भूमि पर अत्यधिक दबाव के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारणों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? कौन से कारणों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? तो इसमें देखिए विरासत का अधिकार, इसके बाद अलाभकारी भूमि जोत का आकार, फिर है भूमि का विभाजन। चौथा ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ए, बी और सी। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कॉलम ए और कॉलम बी के बीच निम्नलिखित में से कौन सा सही मेल है? कॉलम ए में है भूपट्टी में तत्व, कॉलम बी में भूपट्टी में कुल प्रतिशत। तो देखिए इसमें चौथा वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखिए सुमेल कैसे करना है वो जान लीजिए आप लोग, मेल कैसे करना है आप लोगों को। ऑक्सीजन का जो है ना, ऑक्सीजन सैंतालीस प्रतिशत। इसके बाद सिलिकॉन की अगर हम बात करें, सिलिकॉन जो है वो है अट्ठाईस प्रतिशत। ओके, एल्यूमिनियम की अगर हम बात करें तो एल्यूमिनियम है आठ प्रतिशत और आयरन है पांच प्रतिशत। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की झांकी नई दिल्ली में राजपथ पर पहली बार किस वर्ष प्रदर्शित की गई थी? केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की झांकी नई दिल्ली में राजपथ पर पहली बार वर्ष 2021 में प्रदर्शित की गई थी। तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली किस स्थिति में वास्तविक आंतर फैक्टर प्रोटीन या आपके आमाशय की परत में इसे बनाने वाली कोशिकाओं पर हमला करती है? प्रणाशी अरक्तता, चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। मार्च 2023 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार केंद्रीय पर्यटन मंत्री कौन है? मार्च 2023 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार केंद्रीय पर्यटन मंत्री हैं जी किशन रेड्डी। तो जी किशन रेड्डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। श्री नारायण गुरु ने जाति और धर्म के आधार पर होने वाले भेदों को निरर्थक माना और सभी के लिए एक जाति, एक धर्म और एक भगवान के सिद्धांत का समर्थन किया। वह निम्नलिखित में से किस संगठन से संबंधित थे? तो ये जो है ना श्री नारायण धर्म परिपालन योगम से संबंधित थे। तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के रूप में भी जाना जाता है? किस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार के रूप में जाना जाता है? भारत परिषद अधिनियम 1909। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। भारत के योजना आयोग 2011 से 12 के अनुसार चंडीगढ़ में गरीबी रेखा से नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? इसका प्रतिशत है इक्कीस दशमलव इक्यासी प्रतिशत। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। भारत के योजना आयोग 2011-12 के अनुसार राज्यों के निम्नलिखित में से किस समूह में गरीबी रेखा के नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? छत्तीसगढ़ और झारखंड में गरीबी रेखा के नीचे की जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, हड़प्पा सभ्यता की जल निकासी व्यवस्था के संबंध में दिए गए कथनों के आधार पर सही विकल्प का चयन करें। तो देखिए इसमें जो आपका दूसरा वाला ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, कथन सेकंड वाला, और इस हिसाब से ये पहला वाला ऑप्शन सही होगा। हड़प्पा सभ्यता में जल और अवशिष्ट घरों के बाहर स्थित नालियों से निकलकर मुख्य भूमिगत नालों में चला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किस राज्य में सत्रिया नृत्य शैली प्रसिद्ध है? किस राज्य में सत्रिया नृत्य शैली प्रसिद्ध है? असम राज्य में, तो असम आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, अगर आप जीके सेक्शन की तैयारी कर रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जो भी नए बच्चे हैं, जो भी बच्चे 2024 परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं SSC Stenographer की, तो सभी बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल के माध्यम से आपकी आपकी जो जीके जीके वाला जो सेक्शन है वो बिल्कुल कवर करा दिया जाएगा, उससे आप निश्चिंत रहिए। बाकी रीजनिंग जो मैथ है उसकी तैयारी आप कर लीजिए, जीके सेक्शन की गारंटी मैं ले रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गोल ये किसकी आत्मकथा है? तो देखिए गोल जो है ना ये मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा है, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, कुछ कोशिकाओं प्रकारों में कौन सी संरचना परत मुख्य रूप से सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और लिग्निन जैसे कार्बोहाइड्रेट के चार अनुपात तीन अनुपात के अनुपात में और मोम जैसे कुछ वसायुक्त पदार्थों से बनी होती है? कोशिका भित्ति, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, क्वेश्चन है कि किस पेशवा ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बेसिन की संधि, वसई की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? बाजीराव द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बेसिन की संधि, वसई संधि पर हस्ताक्षर किए थे। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बाजीराव द्वितीय। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, क्वेश्चन क्या है कि भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? देखिए भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस उद्योग में बिक्री के उद्देश्य से पादपों और पशुओं की कुछ निश्चित प्रजातियों का प्रजनन और वर्धन किया जाता है? सही जवाब हो जाएगा जन्निक। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, श्री एस एल भैरप्पा ने किस क्षेत्र में उच्च कोटि की विशेषता सेवा के लिए 2023 में पद्म भूषण प्राप्त किया? साहित्य एवं शिक्षा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान विदेशी सहयोग से कितने एकीकृत इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए? द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान विदेशी सहयोग से कुल 3 एकीकृत इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, जब आरबीआई रेपो दर को कम करने का निर्णय लेता है तो मुद्रा आपूर्ति डैश में बढ़ोतरी होगी। चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, विजयनगर साम्राज्य में आय का प्रमुख स्रोत क्या था? तो विजयनगर साम्राज्य में आय का प्रमुख स्रोत था भू राजस्व। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, गुग्गा गोगा नवमी हरियाणा और पंजाब, राजस्थान, यूपी एवं हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाने वाला त्यौहार है। इसे त्यौहार के रूप में जाना जाता है। तो इसे देखिए नाग पूजा के रूप में जाना जाता है। तो नाग पूजा आपका सही आंसर हो जाएगा। करेंगे अगले क्वेश्चंस की। पद्म भूषण गुरु वेम्पति चित्रा सत्यम निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली में सैकड़ों छात्रों को प्रतिष्ठित करने के लिए प्रसिद्ध हैं? कुचिपुड़ी। तो कुचिपुड़ी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस गायक को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? लता मंगेशकर को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। 28 क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, राष्ट्रीय भारतीय शास्त्रीय नृत्य संस्थान द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? भा-, राष्ट्रीय भारतीय शास्त्रीय नृत्य संस्थान द्वारा टैगोर रत्न पुरस्कार प्रदान किया, सॉरी अभिनंदन सरोजा पुरस्कार प्रदान किया जाता है। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आप जीके सेक्शन की तैयारी करना चाहते हैं तो। आगे आपकी मर्जी है कि आप करते हैं या नहीं करते हैं, या चैनल को अनसब्सक्राइब करते हैं। अनसब्सक्राइब करेंगे तो आप पछताएंगे, क्योंकि मैंने SSC Stenographer की अभी हाल ही में तैयारी करवाई थी, जो कुछ मैंने पढ़ाया था पूरा का पूरा पेपर में पूछा गया था, आप खुद ही दे सकते हैं। तो जिन बच्चों ने तैयारी की होगी ये बात उन लोगों को पता होगी, जो नए बच्चे हैं उन लोगों को कुछ भी नहीं पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पश्चिम बंगाल के मैंग्रोव, मैंग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? तो पश्चिम बंगाल के मैंग्रोव वनों को कहा जाता है सुंदरवन। तो सुंदरवन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इसमें देखिए तीसरा वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखिए सुमेल कैसे कर सकते हैं, मिलान कैसे कर सकते हैं वो जान लीजिए। गिर राष्ट्रीय उद्यान, देखिए गिर राष्ट्रीय उद्यान की अगर हम बात करें तो ये शेर के लिए है, करेक्ट। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जो है ना ये हाथी के लिए जाना जाता है। इसके बाद आपका आ जाता है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है ना साइबेरियन क्रेन के लिए जाना जाता है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है ना ये गैंडों के लिए जाना जाता है। तो इस प्रकार से जो है आप लोग मिलान कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन देखेगा, क्योंकि इस बार देखिए मिलान वाले भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो थोड़ा सा उन पर भी आप लोगों को ध्यान देना है। जुलाई 1968 में भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने कृषि में हरित क्रांति की प्रभावशीलता को आधिकारिक रूप से दर्ज करने के लिए डैश नाम से एक विशेष डाक टिकट जारी किया था। सही जवाब हो जाएगा गेहूं क्रांति। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, भारतीय ओलंपिक संघ किससे संबंध है? देखिए भारतीय ओलंपिक जो है ना, ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति से संबंध है। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, 1833 में कार्ल फ्रेडरिक ग्रॉस और विल्हेम एडवर्ड वेबर ने किस उपकरण का आविष्कार किया था? विद्युतीय चुंबकीय टेलीग्राफ का आविष्कार किया था। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, क्वेश्चन है गाइस, कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है? अनुच्छेद 70 जो है ना, सॉरी अनुच्छेद 66, ये अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन है गाइस कि निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र की कला को उस्ताद अल्लाह रखा कुरैशी ने लोकप्रिय बनाया है? सही जवाब हो जाएगा तबला। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा आर्थ्रोपोडा संघ का सदस्य नहीं है? क्या क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कौन सा आर्थ्रोपोडा संघ का सदस्य नहीं है? घोघा। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन है, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद सर्वोच्च न्यायालय के डैश के अधीन आता है। दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक क्षेत्राधिकार के अधीन आता है। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, सौर ऊर्जा भंडारण क्षमता वाली मोमबत्तियां और पैराफिन मोम बनाने के लिए 20 कार्बन परमाणु से बना कौन सा असतत एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन उपयोग किया जाता है? सही जवाब हो जाएगा आइकोसिन, दूसरा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, भारत ने दूसरी बार एशियाई खेलों का आयोजन किस वर्ष में किया था? तो भारत ने दूसरी बार एशियाई खेलों का आयोजन वर्ष 1982 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक क्षारीय मृदा धातु नहीं है? कौन सी एक क्षारीय धातु मृदा धातु नहीं है? एन ए, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिम्बाराम किस खेल से संबंधित? देखिए लिम्बाराम जो है ना, ये तीरंदाजी से संबंधित है।
अगर आप जीके सेक्शन की तैयारी कर रहे हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं, अगर आप जीके सेक्शन की तैयारी कर रहे हैं किसी भी परीक्षा की, SSC stenographer, SSC MTS, SSC CGL, SSC CHSL और भी परीक्षाएं हैं वो सारी, किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं अगर आप जीके सेक्शन की, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिसंबर 2022 में किसने गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? भूपेंद्र रजनीकांत पटेल। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, महाभाष्य के लेखक कौन थे? देखिए महाभाष्य के लेखक थे पतंजलि। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखेगा, मानक तीरंदाजी स्पर्धा में प्रयुक्त होने वाले लक्ष्य में कितने वृत्त क्षेत्र होते हैं? कुल दस होते हैं। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो इसमें देखिए जो तीसरा वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। केवल कथन सत्य, शास्त्रीय नृत्यों में रस और भाव जैसी भारतीय तकनीकों की उत्पत्ति भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में हुई है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्वेश्चंस क्या है कि डीएफसी का पूर्ण रूप क्या होता है? देखिए डीएफसी का पूर्ण रूप होता है डेट्रिस फूड चेन। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इनमें से कौन तमस नामक उपन्यास के रचयिता हैं? देखिए तमस नामक उपन्यास के रचयिता हैं भीष्म साहनी। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चंस की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चंस देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चंस क्या है, इंडिया गेट जिसे अखिल भारतीय युद्ध स्मारक भी कहा जाता है, को किसने डिजाइन किया था? तो ये इसे डिजाइन किया था एडविन लुटियंस ने। पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस परत में ओजोन होती है? समताप मंडल में जो ना ओजोन होती है। लास्ट क्वेश्चन आज का रहेगा फिफ्टी, सक्रिय विलय परिवहन द्वारा निर्मित परासरणी प्रवणता की प्रतिक्रिया में कोशिका झिल्ली में जल परिवहन किस चैनल प्रोटीन का प्राथमिक कार्य है? पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एकावारिन। ठीक है, अगर आप एसएससी की किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप SSC Stenographer 2024 परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आप जीके सेक्शन की तैयारी कर रहे हैं तो जीके वाला जो सेक्शन है ना वो बिल्कुल मैं आप लोगों का कवर करा दूंगा, उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। बस जो भी मैं आप लोगों के लिए क्लासें लाऊं उन क्लासों को देखिए आप लोग और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।